हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई योटूब चैनल शिव वास्तु एनालिसिस दोस्तों आप सबका स्वागत हमारे नए एपिसोड में वास्तु अपना लाइप बनाओ यह एपिसोड एवरी नाइट 9 पीम को हम अपलोड करते हैं फ्रेंड्स आज के इस एपिसोड में आज के प्रेंड्स आज आज आपको इस यह जो रोमांचक उनका सवाल है उसका बहुत अच्छा जवाब मैं आपको देने की कोशिस करूंगा अगर जब कभी भी वास्तु के अंदर समझो के अगनी कोन के अंदर कीचन होता है तो यह वास्तु का बहुत ही अच्छा 100% अगर अगनी कोन में हो तो क्या पूरा वास्तु बन गया नहीं अगर आपका कीचन अगनी कोन में है और खाना बनाने वाले जो हमारे घर की फीमेर है या मेल है उसका मुह इस्ट जोन में नहीं हो रहा तो भी वास्तु दोस बनेगा यानि पर इनका जो सवाल है कि हमारा घर का जो कीचन है वो अगनी कोन में है और खाना जो बनाते हमारे घर के अंदर सदस्य उसका मुझ भी समझो के वो पुर्वदिशा की तरफ ही है अब प्रोब्लेम्स क्या आए पर उनका जो कीचन प्लेटफों में वो ब्लेक कलर का है यहां ही वास्तु दोस्त क्रियेट हो रहा ह आप भी अगर आपके घर की विजिट करोंगे या आपके घर को नोटिस करोंगे तो आपने सोच लिए भी हमारा कीचन अगर वास्तु के विपरित हो या वो जोन के विपरित भी हो तो भी वास्तुदोस होता है जैसे अगर East Zone के अंदर अगनी कोन के अंदर अगर आपका कीचन है और प्लेटफॉर्म अगर ब्लेक क्रेनेट का है ये अकसर लोगों के घरों में देखा जाता है और अकसर आज कल भारत के 90% गरों के अंदर अगर घर काम सर्वे करेंगे तो घर के अंदर स्त्रिया भुत बि thinking रहती है उसको कभी कमर के दर्द कभी पीट का दर्द कभी पाउं का दर्द बहुत सारी तकलिफ उनको जैनी पड़ती है क्योंकि क्या यह क्या रिजन है यह वास्तू से करता है मैं उमीद करता हूं कि वह भी हमारा वीडियो देख रहे होंगे तो उनको भी उनके सवाल का जवाब मिल जाएगा इस वीडियो के अंदर अब जब भी हम कीचन के प्लेटफों की बात करेंगा तो बेक ग्रेनाइट यानि ब्लेक कलर हमेशा पानी को रिप्रेजन यान प्रेजन करेंगा अब क्या होता है जब भी हम अगनी गहस काम उप्योंक करते है तो वह ब्लेटफों के ऊपर वह बर्नर के माध्यम सबने हमें प्रजलित होती है यानि पानी पानी के उपर अगनी कावरण हो जाता है और पानी और अगनी वरसों से एक दूसके दुश्मन ये एक दूसरी opposite alignment है जो कभी भी एक दूसरे के सामने आएंगे तो negative वास्तु create करेंगे negative energy create करेंगे क्योंकि पानी को ऐसा है कि अगनी मेरा क्या कर लेगी और अगनी को ऐसा कि पानी मेरा क्या कर लेगा ये दोनों जो opposite alignment है वो अभी भी एक zone के अंदर नहीं रह सकते है अगर कोई वास्तु के कोई भी एक zone के अंदर ये दोनों alignment आ गये तो महाँ पर 100% वास्तु का वास्तुदोष होगा और अगनी कुन के अंदर ये जो वास्तुदोष बन रहा है तो अगनी कुन फिमेल का कौन है, वहाँ पे इस तरियों का सामरज्ज है, क्योंकि वह एट अवर्स तो अगनी कौन यानि कीचन के अंदर रहते हैं, वहाँ की जो नेगिटिविटी है, वो उसकी बोड़ी पे उसकी रियेक्शन आती है, जिसकी वज़ासे हो हमेशा बिमार रहती है, सुनने में थोड़ा वीचलत लग रहा है, पर हमेशा बिमार रहती है, अब उसकी रेमेडि क्या है, अब उसकी एक ही सिंपल रेमेडि है, आपको इसके लिए बहुत खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा, एक रेमेडि है, जो मेरा एक वीडियो है कीचन प्लेटफों को मैंन ना बट जाएगी दूसरी जो मेरी डिजर आपको फ्री किया ना इसमें चन रुपिज आपके लगने वाले आपको के शेहर के मार्टि में जाके जल्पर्ट स्टोन मार्ण तर् pony जल्पर्टन है ए asa बरोडा green प्लैटफॉम है और जहां पे गहस रखते हो तो क्या अधा कभी यह जो टाउ होता है गहसोत के तीन यह दो बर्नर होत։ होते जिससे हमें फायर फ्लम मिलती है तो उस फाय फ्लम के नीचे जहां आर अगर सबाओन के आपके इस पाह, चाभ के उनदर त? पर फायर और ब्लेक ग्रेनेट के बीच में यह ग्रिन श्टोन अपना काम करेगा यानि यह आपका वास्तु दोस्त को निभारन करेगा अगर यह वास्तु दोस्त और कोई डियरेक्शन में भी है उसका भी में एक आगे प्रोपरली वीडियो अपलोड करने वालों की चन कौन से कौने में होना चाहिए और कौन से कौन से कौने में पोजेटिव हुआ है और कौन से कौने के यह कौन से जोन में कीचन है तो उसकी क्या रहे मेडिये पर आज का जो मेरा यह वास्तु अपना लाइप बनाओ जो एपीजोड हो स्पेशली कोई वीवर्स पर ही मैं नहीं मिल रहा तो आप मेरे वाट्सॉप पे कॉंटक कर सकते हो मैं आपको एरेंज करके दूँगा यानि आप समझ रहे हो आपका जो प्रोब्लेम्स था कि आपका कीचन अगनी कौन में तो है पर प्लेटफॉर्म ब्लेक कलर का है तो उसकी ये रेमेडीज है आपके कीचन की अपने आपके घら के अंदर मुझे बताए कि इतनी इतनी प्रोब्लेमस है वो मेल जोल खाती वी है अब आपको आपकी प्रोब्लेमस का नीदान भी मिल गया है और उसका कारण भी मिल गया है आशा करता हो ये टीपस आप अपनी लाइफ के अंदर करोंगे और इस महावास तो दोस्त में सब छुपका रहा पाऊंगे और मेरे एपिसोड के शिर्शक के माफिक वास्तो अपनाऊंगे और अपनी लाइफ बनाऊंगे